विधानसभा खड्डा में नवनिर्मित तहसील भवन का लोकार्पण आज दिनांक 29 मार्च 2023 दिन बुधवार को उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा विधिवत पूजन अर्चन करते हुए फीता काटकर उद्घाटन किया। तत्पश्चात मुख्यमंत्री ने समूचे भवन का सघन निरीक्षण कर वहां उपलब्ध व्यवस्थाओं व सुविधाओं की जानकारी ली। गांधी किसान इंटरमीडिएट कॉलेज के खेल मैदान में लगे मंच के माध्यम से जनसभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने विधानसभा खड्डा को चार सौ इक्यावन करोड़ की 106 परियोजनाओं का सौगात दिया और कहा कि देश के नागरिक सुख, समृद्धि, शांति में विश्वास करते हैं, न कि उपद्रव में। प्रदेश के लोगों में बड़ा सामर्थ्य है और सरकार इस सामर्थ्य को समृद्धि से जोड़ने में लगी है। अगली कड़ी में मुख्यमंत्री ने सभी लोगों को चैत्र नवरात्र व रामनवमी की बधाई देते हुए शासन की हर योजनाओं का लाभ एक एक व्यक्ति तक पहुंचाने का वादा किया तथा संकल्प के साथ आगे बढ़ते हुए बड़ी बड़ी परियोजनाओं को शुरू करने की बात कही। इसी कड़ी में कहा गया कि अन्नदाता किसानों पर हमारी निर्भरता टिकी है, जिससे पेट्रोल व डीजल के लिए हम दूसरे देश पर निर्भर नहीं रहेंगे, ज्यादा से ज्यादा इथेनॉल तैयार करेंगे और पैसा सीधे किसानों के खाते में डाले जाएंगे। युवाओं को स्किल डेवलपमेंट के लिए आधा मानदेय उद्योग देगी तो आधा मानदेय पीएम सीएम इंटर्नशिप योजना के तहत सरकार देगी। युवाओं की ट्रेड होने पर उनकी नौकरी व रोजगार की व्यवस्था सरकार कराएगी। मुख्यमंत्री ने कोरोना संकट, इंटरनेशनल एयरपोर्ट, अंतर्राष्ट्रीय उड़ान की भी बातों को लोगों के समक्ष रखा। सीएम योगी ने अपने शब्दों में कहा कि कृषि बाहुल्य क्षेत्र होने के चलते कुशीनगर में कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय की सौगात दी गई है। कुशीनगर के सर्वाधिक उपजाऊ भूमि का भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। यहाँ के प्रगतिशील किसानों ने जनपद को एक अलग पहचान दिलाई है। गंडक नदी के उस पार बसे गांव के लोगों को बरसात में काफी दिक्कत होती है, जिसके लिए जनप्रतिनिधियों को संकट समाधान के लिए एस्टिमेट भेजने को कहा, जिससे बिजली, सड़क के साथ अन्य योजनाओं का लाभ ग्रामीणों तक पहुंचाया जा सके। लोकार्पण व शिलान्यास समारोह के दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना, पीएम स्वनिधि योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, कृषि विभाग, मनरेगा के लाभार्थियों तथा एक उद्यमी को सम्मानित भी किया। इस दौरान उन्होंने लाभार्थियों से आत्मीय संवाद करते हुए उन्हें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया। इस अवसर पर खाद्य, रसद एवं नागरिक आपूर्ति राज्य मंत्री सतीश चंद्र शर्मा, पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री कुंवर आर पी एन।
सिंह, कुशीनगर सांसद विजय दुबे, जिला पंचायत अध्यक्ष सावित्री जायसवाल, विधायक गणों में विवेकानंद पांडेय, डॉक्टर असीम कुमार, विनय प्रकाश गोंड, पी एन पाठक, मनीष जायसवाल, मोहन वर्मा, सुरेंद्र कुशवाहा, पूर्व विधायक जगदीश मिश्रा, नंद किशोर मिश्रा, जसवंत सिंह उर्फ अतुल सिंह, उत्तर प्रदेश बीज विकास निगम के उपाध्यक्ष राजेश्वर सिंह, भाजपा जिलाध्यक्ष प्रेमचंद मिश्रा, जिला प्रभारी रमेश सिंह आदि उपस्थित।